दोस्तों, क्या आप अब भी माउस का ज़्यादा यूज करते हो और Keyboard का यूज कभी-कभी नाम या नंबर टाइप करने के लिए करते हो? तो ये बिल्कुल गलत बात है। अगर आप एक Computer के स्टूडेंट हो और आप स्कूल या कॉलेज की पढ़ाई करते हो या फिर आप एक Computer के टीचर हो और आप अभी भी माउस का ज़्यादा यूज करते हो तो भाई आपको यह शोभा नहीं देता है। आज मैं यहाँ आपको 15 से 20 शॉर्टकट कीज बताने वाला हूँ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और जो आपके डेली काम आने वाले हैं। इन शॉर्टकट कीज को आप याद करो या कहीं पर उतार लो, क्योंकि ये आपको हमेशा काम आने वाली हैं और इनको सीखने के बाद आप भी एक दिन Keyboard के मास्टर बन जाएंगे। आज मैं यहाँ पर आपको Computer के कुछ बेसिक, एडवांस और यूजफुल शॉर्टकट कीज बताने वाला हूँ और इनका यूज आपको जरूर पता होना चाहिए। अगर आपको ये सब जानना है तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। नमस्कार दोस्तों, मैं राजेंद्र भास्कर स्वागत करता हूँ आपका R Kay Educational YouTube channel में। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा साथ आने वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सबसे पहले हम दो की को लेते हैं और ये दोनों ही शॉर्टकट कीज नहीं है, ये दोनों है कौन कौन सी, बैक स्पेस और डिलीट की। हमारे कुछ साथी ऐसे हैं जो आज भी बैक स्पेस और डिलीट की का डिफरेंस नहीं जानते हैं। तो आज मैं आपको बताता हूं बैक स्पेस, बैक का मतलब पीछे, मतलब बैक स्पेस की का यूज पीछे से काटने के लिए किया जाता है और डिलीट की का यूज आगे से काटने के लिए या फिर किसी फोल्डर या फाइल को डिलीट करने के लिए किया जाता है। कैसे? जैसे उसके लिए हम क्या करते हैं, एमएस वर्ड के पेज को ओपन किया और इसके अंदर जैसे हम कुछ टाइप कर लेते हैं, जैसे equal R A N D rand और ये हमने ब्रैकेट लगाए और एंटर की प्रेस की। अब देखो, अब यहाँ तक का यहाँ से यहाँ तक का मैटर हम क्या करते हैं, डिलीट कर देते हैं एक बार, और इसको कंट्रोल ए से सेलेक्ट किया और इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं ताकि आपको दिखाई दे जाए। अब देखो, जैसे मुझे यहां से काटना लास्ट से, तो मैं क्या करूंगा, बैक स्पेस की को यूज करूंगा। ये देखो कटता जाएगा। लेकिन अगर आपको वो ये कहे कि आपको यहां से लेकर के यहां तक का डाटा काटना है तो आप क्या करोगे, यहां पर माउस से क्लिक करके और डिलीट की को प्रेस करोगे। ये देखो, डिलीट की आगे के टेक्स्ट को काटने के लिए यूज की जाती है। या फिर आपको क्या करना है, पूरे को ही क्या करना है, आपको कंट्रोल ए से सेलेक्ट किया और फिर आप डिलीट की के द्वारा इसको पूरे को क्या कर सकते हो, आप काट सकते हो। ये देखो, या फिर हमने क्या कहा, आप किसी फोल्डर या फाइल को भी इससे डिलीट कर सकते हो। जैसे लाइक, जैसे हमने इसके ऊपर क्लिक किया और ये लो डिलीट हो चुका। तो ये हमारा डिलीट और बैक स्पेस की के अंदर डिफरेंस। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास कौन सी शॉर्टकट की आती है, ऑल्ट प्लस एफ फोर आती है। ऑल्ट प्लस एफ फोर की का यूज हम किस लिए करते हैं, ऑल्ट प्लस एफ फोर की का यूज हम किसी भी फाइल को क्लोज करने के लिए या फिर Computer को शट डाउन करने के लिए करते हैं। जैसे हमारे पास ये फोल्डर ओपन है, अब हमें क्या करना है, इसको काटना है, तो ऑल्ट प्लस एफ फोर की प्रेस करेंगे, ये देखो कट चुका वो। तो ये होता है ऑल्ट प्लस एफ फोर की, मतलब ऑल्ट प्लस एफ फोर की से अगर आपको किसी फाइल को काटना तो ये काट सकता है। या फिर जैसे सभी फाइल को क्या करो, आप मिनिमाइज कर दो एक बार। मिनिमाइज करने के बाद डेस्कटॉप के ऊपर आप क्लिक करो और उसके बाद में ऑल्ट प्लस एफ फोर दबाओ, आपकी किसी भी फाइल को क्लोज नहीं करेगा, सीधा कहां जाएगा, शट डाउन पोजीशन के अंदर सिस्टम को लेके चला जाएगा। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, हमारे पास नेक्स्ट जो शॉर्टकट की आती है वो कौन सी है, Alt plus tab. Alt plus tab किस लिए यूज किया जाता है? जैसे हमारे पास नीचे कुछ टैब ओपन किए हुए हैं, जैसे हम देखो ये कुछ टैब ओपन कर लेते हैं। अब हमारे पास कुछ टैब ओपन है, ये देखो इनको हम मिनिमाइज कर दिया। अब ये क्या कर रहा है, ऑल्ट प्लस टैब। तो मैं ऑल्ट प्लस टैब जैसे ही प्रेस करूंगा तो ये आपको किसी टैब को सिलेक्ट करने के लिए, चूज करने के लिए आपको ऑप्शन प्रोवाइड करता है। जैसे ऑल्ट प्लस टैब मैंने प्रेस किया, ये देखो सभी आपके खुल के आ चुके हैं। अब जैसे मैं एक बार टैब को प्रेस करूंगा, ये देखो आगे वाले पे आएगा। फिर उसके बाद मैं करूंगा, ये देखो यहां से जो भी आपको चाहिए उसको आप सेलेक्ट करके रख सकते हो। जैसे मैंने इसको किया और ये देखो छोड़ते ही ये फाइल हमारी ओपन हो चुकी। मतलब ऑल्ट प्लस टैब का यूज हम किसी एक फाइल को चुनने के लिए इसका यूज करते हैं। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो शॉर्टकट की आती है हमारी वो कौन सी आती है, window plus D. Window plus D का हम किस लिए यूज करते हैं? जैसे हम यहाँ पे वर्क कर रहे हैं, हमें अचानक किसी ने बुलाया, हम क्या चाहते हैं कि इसको थोड़ा मिनिमाइज करके चले जाए सभी को, तो उसके लिए आपके पास कई फाइलें खुली हुई है। जैसे हमारे पास कितनी है, one two three four five and six file open है। अगर इनको आप अलग अलग मिनिमाइज करोगे तो आपका समय लगेगा, आपका ज्यादा समय खर्च होगा इसमें। इसलिए आप क्या करो, विंडो प्लस डी को प्रेस करो, ये देखो सभी फाइलें आपकी एक साथ क्या हो चुकी, मिनिमाइज हो चुकी है। फिर उसके आगे नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं तो हमारे पास क्या आता है, F12 की आती है। F12 की क्या होती है वो देखो मैं आपको बताता हूं। जैसे यहां पर हम एमएस वर्ड के पेज में हैं और यहां पे आप F12 की दबाओगे तो ये आपको सेव एज का ऑप्शन ला के दे देगा। ये देखो कौन सा आया है आपका, सेव एज का। सेव एज आ चुका। जिस भी नाम से आपको फाइल को सेव एज करना है, मतलब जो हमारी पहले से बनी हुई फाइल है उसका नाम चेंज करने के लिए आपको सेव एज का यूज आप करते हो। फिर उसके बाद में नेक्स्ट जो शॉर्टकट की आती है वो हमारी कौन सी है, कंट्रोल प्लस एस है। ये देखो कंट्रोल प्लस एस प्रेस करते ही क्या आ चुका हमारे पास, सेविंग डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आ चुका, जिसके अंदर हम क्या करते हैं, किसी भी फाइल को सेव करने के लिए यहाँ पर उस फाइल का नाम लिखते हैं या डॉक्यूमेंट का टाइप, और यहाँ से हम उसका पाथ सेट करके क्या कर देते हैं, सेव कर देते हैं, जिससे हमारी फाइल क्या हो जाती है, सेव हो जाती है। फिर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस एन आता है। कंट्रोल प्लस एन जो शॉर्टकट की होती है वो किस लिए यूज की जाती है, जैसे हम यहाँ पे एमएस वर्ड के अंदर कोई भी वर्क कर रहे हैं, जैसे हमने ये वर्क कर रहे हैं, अब हमें इसको क्या करना है, एक नया पेज चाहिए हमें, तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस एन को प्रेस किया, ये देखो नया पेज ओपन होकर आ चुका। अब आप कहोगे हो सकता है पहले वाला ही हो, तो ये देखो नीचे आपके एमएस वर्ड के अंदर दो पेज दिखा रहा है, पहले वाले में ये लिखा हुआ है और दूसरे वाला क्या आपका खाली है। फिर आगे बढ़ते हैं, हमारे पास नेक्स्ट जो शॉर्टकट की है वो कौन सी है, कंट्रोल प्लस टी है। अब कंट्रोल प्लस टी का यूज कहाँ होता है वो मैं आपको बता दूं, कंट्रोल प्लस टी का यूज वेब ब्राउजर पेज के अंदर होता है। कैसे होता है वो देखो मैं अभी आपको दिखाता हूं। जैसे कंट्रोल प्लस टी प्रेस की मैंने और करते ही देखो क्या हो चुका, टी का मतलब टैब। जैसे आप नॉर्मली किसी आप टैब में वर्क कर रहे हो, आपको नया टैब चाहिए तो आप कहां पे क्लिक करते हो, यहाँ पे प्लस के साइन के ऊपर क्लिक करते हो। अगर आप प्लस के साइन पे क्लिक ना करना चाहो तो आप क्या कर सकते हो, कंट्रोल प्लस टी प्रेस करो, ये देखो, ये देखो जितने चाहो आप टैब यहां से कंट्रोल प्लस टी के द्वारा बना सकते हो। फिर उसके आगे बढ़ते हैं हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस एच आता है। अब कंट्रोल प्लस एच क्या होता है वो मैं आपको बता दूं कि जैसे आप किसी वेब ब्राउजर पेज में आपने कुछ चीजें सर्च की है इसके अंदर, या कुछ साइटें आपने चलाई हैं, फिर आप चाहते हो कि कोई दूसरा आदमी आए तो उनको ये पता नहीं चले कि हिस्ट्री के अंदर मैंने इसके अंदर क्या क्या किया है, तो आप इसकी हिस्ट्री को ओपन कैसे करते हो? तो उसके लिए हम क्या करते हैं, कंट्रोल प्लस एच प्रेस किया, ये देखो हमारे पास क्या खुल के आ चुकी, हिस्ट्री खुल के आ चुकी, किसकी, क्रोम की, ये हमारे पास आ चुकी। अब आप क्या चाहते हो कि मुझे इसको डिलीट करना है, तो उस डिलीट की जो शॉर्टकट की होती है वो कौन सी होती है, control plus shift plus delete. ये देखो, ये देखो आपसे परमिशन मांग रहा है कि आपकी ब्राउजिंग हिस्ट्री, कुकीज या फिर आपकी कैश इमेजेस जो भी है उनको आप क्या करना चाहते हो, क्लियर करना चाहते हो। अगर करना चाहते हो तो आप यहां से क्लियर कर सकते हो, अदरवाइज आप कैंसिल कर सकते हो। फिर उसके बाद में यहाँ पे जैसे हम इसके अंदर वर्क करें, किसमें, क्रोम के अंदर वर्क करते करते हमें क्या लगा कि हमें कोई फाइल डाउनलोड की थी और उसको हमें देखना है, तो हम कहाँ जाते हैं नॉर्मली, जैसे मैं थोड़ा जूम करता हूं और यहाँ पे आते हैं इन डॉट के साइन पे, यहाँ क्लिक करते हैं और कहाँ जाते हैं, यहाँ पे देखो डाउनलोड है, डाउनलोड पे क्लिक करके हम यहाँ पे आते हैं। यहाँ पर आए, इसमें हमें टाइम लगा, इसलिए हम क्या करेंगे, डायरेक्टली हम क्या प्रेस कर देंगे, कंट्रोल प्लस जे को प्रेस कर देंगे। ये देखो डाउनलोड खुल चुका आपका। और कंट्रोल प्लस जे का एक यूज और भी होता है, कहाँ पे, एम एस वर्ड के अंदर होता है। जैसे ये पेज है हमारा एम एस वर्ड का, इसके अंदर जैसे हमने कुछ टाइप कर दिया equal R A N D rand, और ये देखो ब्रैकेट, और ये देखो अब इसके अंदर कंट्रोल प्लस जे का यूज कहाँ होता है, ये देखो यहाँ पे लाइनें आगे पीछे हैं, ये देखो। तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल ए से सिलेक्ट किया और कंट्रोल जे से इसको जस्टिफाई कर देंगे। ये देखो इधर से इक्वल हो चुकी है, ये देखो ये होता है कंट्रोल प्लस जे। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास नेक्स्ट जो शॉर्टकट की है वो कौन सी आती है, कंट्रोल प्लस डी आती है। कंट्रोल प्लस डी का यूज हम कहाँ करते हैं, वेब ब्राउजर पेज को सेव करने के लिए हम कंट्रोल प्लस डी का यूज करते हैं। जैसे कंट्रोल प्लस डी हमने यूज किया, ये देखो बुक मार्क ऐड करने के लिए या उसको सेव करने के लिए इसका यूज किया जाता है। और कंट्रोल प्लस डी का एक यूज कहाँ होता है, आपके एम एस वर्ड के अंदर होता है। जैसे यहाँ पे क्या करेंगे हम, हमें एक फॉन्ट चेंज करना है तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस डी को प्रेस करेंगे। ये देखो फॉन्ट डायलॉग बॉक्स खुल के आ चुका आपके सामने। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं और हमारे पास जो नेक्स्ट शॉर्टकट की आती है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की है, और वो कौन सी है वो मैं आपको देखो अभी बताता हूं। जैसे आप वेब ब्राउजर पेज के अंदर आ चुके हैं, आपने कोई भी साइट ओपन कर दी, जैसे बी एस ई आर कर दी, हमने बोर्ड की साइट को ओपन कर दिया, और जैसे यहाँ पे मुझे इस चीज को ओपन करके देखना है, लेकिन मैं क्या चाहता हूं इस पेज के अंदर ओपन नहीं हो, मैं किसी नई टैब के अंदर क्या हो, ओपन हो। तो उसके लिए मैं क्या करता हूं, नॉर्मली हम क्या करते हैं, राइट क्लिक करते हैं और open link in new tab के ऊपर क्लिक करते हैं, जिससे हमारा नए टैब के अंदर ओपन होके आता है। लेकिन अगर हमें क्या करना है, इस तरीके से नहीं करना है, तो हमें इसको डायरेक्टली दूसरे पेज में ओपन करने के लिए क्या करेंगे, इसके लिए आप कंट्रोल की को प्रेस करके रखो और माउस से क्या कर दो, इसके ऊपर क्लिक कर दो। ये देखो आपका नया टैब ओपन होके आ चुका है। फिर उसके बाद में हमारे पास शॉर्टकट की कौन सी आती है, control plus shift plus T आती है। तो वो किस लिए यूज होती है, जैसे हम इस टैब के अंदर वर्क कर रहे थे, इस टैब को हमने गलती से कट कर दिया, हमें करना क्या था प्लस के साइन पे, लेकिन हमने कर दिया किस पे, क्रॉस पे। अब हमें वापस चाहिए वो जो टैब हमने डिलीट की है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, control plus shift plus T press करेंगे। ये देखो हमारे सामने वापस खुल के आ चुका है वो टैब। फिर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, हमारे पास नया टैब कौन सा आता है, control plus alt plus delete. अब control plus alt plus delete किसकी शॉर्टकट की होती है वो देखो मैं अभी आपको बताता हूं। जैसे यहां पर हम वर्क कर रहे हैं और ये जो हमारा पेज है वो कट नहीं रहा है या ये पेज हमारा डिलीट नहीं हो रहा है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, control plus alt plus delete key को यूज करेंगे और हमारा टास्क मैनेजर ओपन हो जाएगा। और टास्क मैनेजर ओपन होने के बाद कहां जाएंगे हम, टास्क मैनेजर के अंदर जाएंगे और वहां जाने के बाद में हमारी जो भी टास्क प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है उस, उसके ऊपर हम राइट क्लिक करेंगे और क्या करेंगे, एंड टास्क पे कर देंगे। अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा तो मैं जूम करता हूं, देखो अब मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करता हूं और किस पे करेंगे, एंड टास्क के ऊपर क्लिक करेंगे। ये देखो हमारी टास्क क्या हो चुकी है, एंड हो चुकी है। और ये देखो हमारे पास क्रोम का पेज डिलीट हो चुका है। तो ये था हमारा control plus alt plus delete. उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट शॉर्टकट की कौन सी आती है, कंट्रोल प्लस जेड आती है। और कंट्रोल प्लस जेड किसकी होती है, अंडू की होती है। जैसे हमने यहां पे इसको सिलेक्ट करके हमें क्या करना था, कॉपी करना था, लेकिन हम गलती से हमने क्या कर दिया, डिलीट कर दिया। अब हम क्या सोच रहे हैं कि गलती से डिलीट हो चुका, हमें वापस चाहिए, तो इसको वापस लेने के लिए हम क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस जेड करेंगे, जिसको क्या बोलते हैं, अंडू बोलते हैं। मतलब जो हमसे गलती से जो चीज कट गई उसको वापस लाने के लिए क्या करते हैं, अंडू का यूज किया जाता है। फिर हमारे पास नेक्स्ट जो शॉर्टकट की है वो कौन सी आती है, control plus Y. Control plus Y किसकी शॉर्टकट की होती है, रिडू की होती है। मतलब हमने जो अंडू किया था उसका जस्ट अपोजिट, जैसे हमने पैराग्राफ को हमने सेलेक्ट करके डिलीट कर दिया था तो हम कंट्रोल जेड से इसको क्या किया, हमने वापस ले आए। लेकिन हम क्या चाहते हैं, इस वापस पैराग्राफ को हम गलती से ले आए, उसको वापस डिलीट ही रहने देना था, तो इसको क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस वाई प्रेस किया, ये देखो डिलीट हो चुका है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट जो शॉर्टकट की है वो कौन सी है, shift plus arrow. Shift plus arrow किसकी होती है, जैसे मुझे यहां से लेकर के यहां तक के लाइनों को क्या करना है, सिलेक्ट करना है, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, शिफ्ट की को प्रेस करके रखूंगा और डाउन एरो की को ये देखो आप प्रेस कर दो, ये हमारा क्या हो चुका, सिलेक्ट हो चुका। फिर उसके बाद में आता हमारा कंट्रोल प्लस ए, मतलब ये तो हमने कुछ एक लाइन या कुछ एक वर्ड को हमने सिलेक्ट किया है, लेकिन अगर आप चाहते हो पूरे पेज को सिलेक्ट करना है तो आप किससे करोगे, कंट्रोल प्लस ए से करोगे। फिर उसके बाद में नेक्स्ट जो शॉर्टकट की है वो क्या होती है, कंट्रोल प्लस सी। मतलब हम जैसे इसको कंट्रोल प्लस सी किया, ये क्या हो चुका, कॉपी हो चुका। और कॉपी होने के बाद में क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस वी को प्रेस कर देंगे, ये देखो सेम डाटा दो जगह आ चुका। तो आज हमने Keyboard की लगभग नॉर्मली जो हम डेली लाइफ में जो शॉर्टकट Keys यूज करते हैं वो आज हमने यहाँ पर सभी देख लिए हैं। लेकिन अगर आपको इसके ऊपर Keyboard पे अपनी पकड़ को जबरदस्त बनाना है तो आप इन सभी शॉर्टकट Keys के साथ आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप मुझे प्लीज कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए दोस्तों, जल्द मिलते हैं एक ऐसे ही मजेदार टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।